कूल पेट कूल वन को इंडिया में लॉंच कर दिया गया है इसके डामेंशियंस है 152 x 74.8 x 8.2 mm वेट है 167 ग्राम स्क्रीन साइज की बात करें तो 5.5 इंच का फुल एजजी डिस्पैय आपको मिल जाएगा फ्रंट कैमरा 8 मिगापिक्जल एफ 2.2 एपर्चर के साथ आता है 1.4 यूम पिक्जल साइज है इसमें आप एजजी रिकॉर्डिंग भी कर पाएंगे इसके रियर कैमरा के बात करें तो इसमें आपको 13 मिगापिक्जल के दो एजनी ड्यूल कैमराज का उप्शन मिल जाएगा जिससे कि आप 4K वीडियो डिकॉर्डिंग भी कर पाएंगे साथ ही इसमें आपको slow motion वीडियो डिकॉर्डिंग का उप्शन दोता है जिसमें कि आप 720p पिक्जल में slow motion वीडियो डिकॉर्डिंग भी कर पाएंगे LED फ्रेश की बात करें तो dual tone LED फ्रेश इसमें दिया गया है इंडिया में ये दो वारियंट्स में उपलप्द होगा पहला है 3GB RAM और 32GB इंटर्नल मेमरी के साथ और दूसरा model है 4GB RAM और 32GB इंटर्नल मेमरी के साथ इसमें आपको Qualcomm का Snapdragon 652 processor मिल जाएगा Connectivity की बात करें तो इसमें Wi-Fi 802.11 ABZNAC Dual Band मिल जाएगा Wi-Fi Direct भी इसमें है Hotspot Bluetooth 4.1 version ADUDP GPS with AGPS Glowness BDS और इसमें बैटरी है 4000 mAh की Long Lasting Lion Polymer बैटरी है Android 6.0 Marshmallow version मिलेगा Fingerprint sensor इसमें है जो की Rear Mounted है Sensor की बात करें तो इसमें आपको Accelometer Gyro इसको Proximity, Compass, Light Ambient Sensor है Phone के उपर की साइड आपको 3.5mm audio jack देखने को मिल जाएगा Bottom में USB Type-C 1.0 reversible connector दिया गया है इसमें आपको Fast Charging support भी मिल जाएगा 50% charging 30 minute में आप Quick Charge की विज़त से कर सकते हैं भारत में ये phone दो variant में आएगा 4GB, 32GB variant जो की Only Online Available होगा दूसरा model 3GB RAM, 32GB internal memory जो की केवल offline ही उपलपद होगा अब color की बात करते हैं इसमें आपको Gold, Silver और Rose Gold color मिल जाएगा इसके price की बात करें तो ये दोनों ही model 13,999 रुपय में आपको मिल जाएगे जो 4GB RAM और 32GB internal memory वाला model है वो केवल आपको online ही मिलेगा वो भी आपको 13,999 रुपय में मिल जाएगा जो दूसरा model है 3GB RAM और 32GB internal memory वाला वो आपको offline मिलेगा price दोनों का सेम है features के लिए से काफी अच्छा phone है performance भी काफी अच्छी है सबसे खास feature इसमें इसका camera है, dual camera जो कि 4K recording भी कर सकता है processor की बात के तो processor भी बहुत अच्छा है totally मिलाके 10 में से 8 point इसको हम दे सकते हैं so friends यही थे आज का latest gadget news इसी तरह आगे भी हमाने साथ बने रहिए और इस channel को subscribe करना मत भूलिए THANKS FRIENDS, JAI HIN